जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज TIPS WORLD पर मैं आपके लिए लाई हूँ हेल्दी स्प्राउट की एक मज़ेदार और चटपटी सी रेसिपी। इसको मैंने ऐसे बनाया है कि कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि ये स्प्राउट से बना है। आप इसको ऐसे बनाएंगे तो बच्चे भी बहुत शौक से इसको खा लेंगे। तो चलिए आपको बताती हूँ कि मैंने इसको कैसे बनाया है और इसके लिए किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले मैंने इसके लिए एक कप साबुत मूंग लिया है। इसको साफ़ पानी से धो लिया है और इसको चार घंटे के लिए मैंने भिगो दिया है। अब जब ये अच्छे से फूल कर तैयार हो गया है तब मैंने इसके बाद एक डेढ़ कप मोठ ले लिया है। इसको भी आप साफ़ पानी से धोकर भिगो दीजिए। ये दोनों चीज़ें मैंने एक साथ ही धोकर भिगो दी थी। मूंग और मोठ हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। जो लोग अपना वज़न कम करना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा ये ब्रेकफास्ट होगा। ये आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए। अब जब ये अच्छे से भीग कर फूल गए हैं तब मैंने इनको सारा पानी इनका निकाल दिया है और इन दोनों को एक छलनी में निकाल दिया है। अब इसको रात भर मैंने ढककर ऐसे ही इस छलनी में रखा रहने दिया है। सुबह इसमें अंकुर निकल आए हैं। आप चाहें तो एक कपड़े में भी इसको लपेट कर ढक कर इसके अंकुर निकाल सकते हैं। अब इसके बाद मैंने इसको मिक्सी जार में डाल दिया है और इसको बारीक पीसकर इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। इसमें हल्का हल्का पानी डालकर ही इसका पेस्ट तैयार कीजिएगा, वरना ये बहुत ज़्यादा जल्दी पतला हो जाएगा। अब जब ये तैयार हो गया है तब मैंने इसको एक बड़ी प्लेट में निकाल लिया है। इसके बाद मैंने अब मिक्सी जार में दो इंच अदरक का टुकड़ा और चार हरी मिर्चें डालकर इनको भी पीस लिया है। मिर्च की मात्रा आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अगर आप इसको पीसना ना चाहें तो इसको अच्छे से कूट कर भी तैयार कर सकते हैं। इस रेसिपी में ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, पर कुछ लोगों को अदरक पसंद नहीं होती है, इसलिए मैंने इसको बारीक पीस कर तैयार कर लिया है। अब इसको भी उसी प्लेट में निकाल लीजिए। अब एक बड़ी प्याज बारीक काट कर लीजिए। दो बड़े चम्मच सफ़ेद तिल ले लीजिए। सफ़ेद तिल हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा करते हैं, इसलिए इसको अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए। अब आप एक कटोरी बेसन, एक कटोरी गेहूं का आटा और दो कटोरी ज्वार का आटा भी ले लीजिए। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फिर इसमें आप स्वाद अनुसार नमक, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती, आधी छोटी चम्मच हींग भी मिला दीजिए और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आप एक स्मूथ सा डोब तैयार कर लीजिए। अब इस डोब को आप चार से पाँच मिनट के लिए ढककर रख दीजिए। एक बात का ध्यान रखिएगा, इसमें बहुत जल्दी पानी मत मिलाइएगा। अब एक तवा लीजिए, उसको आप गरम कर लीजिए। अब इस डोब से आप एक लोई बनाकर उसको पराठे की शेप दे दीजिए। अब इसको आप हल्का सा घी लगाकर अलट पलट करके सेक लीजिए। आप बच्चों को टिफ़िन में इसकी पूरी बनाकर भी दे सकते हैं। अब जब ये तैयार हो गया है तब आप इसको एक प्लेट में निकाल लीजिए। अब इसको आप चाहें तो दही, हरी चटनी, आंवले की चटनी या अमरूद की चटनी के साथ गर्मा-गर्म सर्व कर सकते हैं।
ऐसे ही हेल्दी रेसिपी देखने के लिए आप हमेशा TIPS WORLD चैनल से जुड़े रहिए। लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। इस हेल्दी सी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ कल आप सबसे एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। मेरी तरफ से आप सभी लोगों को जय श्री कृष्णा।